नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, पूजा घर भवन का सबसे महत्वपूर्ण स्थान होता है। इसी स्थान से हमें सकारात्मक ऊर्जा प्राप्त होती है। इसलिए भवन में पूजा घर का निर्माण करते समय हमें वास्तुशास्त्र में बताए गए महत्वपूर्ण नियमों का पालन अवश्य करना चाहिए और पूजा घर में कुछ नियमों को ध्यान में रखना चाहिए जिससे हमें आराधना का सही फल मिल सके। आइए जान लेते हैं पूजा घर से संबंधित वास्तु नियम। सबसे पहली और बड़ी गलती जो अक्सर हम सभी से हो ही जाती है, वो है मंदिर को अस्वच्छ रखना। पूजा घर के मंदिर को जिसमें आप भगवान को स्थापित करते हैं, कभी भी अस्वच्छ नहीं रखना चाहिए। साथ ही हमें भी पूरी तरह से स्वच्छ होकर ही मंदिर में जाना चाहिए। चप्पल जूते पहनकर या गंदे पैरों से कभी भी पूजा घर में नहीं जाना चाहिए। दूसरी बात है कि हमारे घर के पूजा घर का मंदिर कभी भी दक्षिण दिशा में नहीं खुलना चाहिए। दक्षिण दिशा मृत्यु के देवता यमराज की दिशा मानी जाती है। इस दिशा में भगवान के लिए लगाए गए दिए की जोत भी नहीं होनी चाहिए। इसी प्रकार देवताओं के मुख भी दक्षिण दिशा में नहीं होने चाहिए। साथ ही यह भी ध्यान रखें कि देवी देवताओं के मुख आमने सामने नहीं हो। तीसरी बात है कि पूजा घर में कभी भी खड़े हुए या नाचते हुए गणपति की तस्वीर ना रखें। तांडव करते हुए भगवान शिव की मूर्ति या तस्वीर नहीं हो। हनुमान जी की तथा माता के रुद्र रूप में मूर्ति या तस्वीर कभी भी नहीं लगानी चाहिए। किसी भी भगवान की हमेशा शांत और बैठी हुई अवस्था अर्थात विराजमान अवस्था में ही होनी चाहिए। पूजा घर में कभी भी खंडित मूर्ति नहीं रखनी चाहिए। चौथी बात है कि पूजा घर में कभी भी जीवित या मृत व्यक्ति की तस्वीर देवताओं के साथ नहीं लगाएं। यह बिल्कुल भी शुभ नहीं माना जाता है। घर के पूजा घर में किसी भी देवता की एक से अधिक तस्वीर नहीं रखनी चाहिए। साथ ही उन तस्वीरों की ऊंचाई चार से पाँच इंच ही होनी चाहिए। जहाँ तक घर के मंदिर में शिवलिंग रखने का प्रश्न है तो घर के मंदिर में दो इंच से बड़ा शिवलिंग भी नहीं लगाना चाहिए। घर के मंदिर में रखी मूर्ति या तस्वीरों के मुख प्रशंसित मुद्रा में हो। घर के मंदिर में माता काली, शनिदेव और भैरव जी की मूर्ति लगाना वर्जित माना गया है। पांचवी बात है, हमारे प्राचीन हिंदू शास्त्रों में पांच देवी देवताओं की पूजा प्रतिमा बताई गई है। इसलिए एक घर के मंदिर में इन पांच देवी देवताओं की मूर्ति अथवा तस्वीर अवश्य ही होनी चाहिए। मंदिर में सूर्य देव की तस्वीर अवश्य लगाएं।
गणेश जी, भगवान विष्णु, माता पार्वती, भगवान शिव, इन पांच देवी देवताओं की पूजा घर में अवश्य ही होनी चाहिए, तभी वह पूजा घर संपूर्ण होता है। आशा करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।